हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका YouTube channel thesecretofinvesting में। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं chemcon speciality chemical limited stock के बारे में। यहाँ दोस्तों काफ़ी सारे इन्वेस्टर यहाँ पे परेशान हैं। जब से मार्केट में आया है, ये लिस्ट हुआ है, पहले ट्रेडिंग सेशन में धमाकेदार परफॉर्मेंस इसकी रही, लगभग पैसे को दुगना किया। लेकिन अब देख सकते हैं आप लोग वापस से जो स्टॉक 700 के आसपास लिस्ट होता हुआ नजर आ रहा था वो तीन सौ छाछठ के आसपास ट्रेड होता हुआ नजर आ रहा है। तो दोस्तों ऐसे में काफ़ी सारे जो रिटेल इन्वेस्टर हैं वो पैनिक क्रिएट करते हैं कि इस स्टॉक में आगे क्या करना चाहिए और आपको यहाँ पे क्या करना चाहिए। आज के मार्केट की वीकनेस के बाद इस स्टॉक में देख सकते हैं लगभग चार परसेंट पाँच परसेंट के आसपास की तेजी देखने को मिल रही है। तो क्या इस स्टॉक में बाइंग अपॉर्चुनिटी देखनी चाहिए? अगर आप लोगों के पास ऑलरेडी ये स्टॉक है तो क्या जितना ये ऊपर स्टॉक आए तो ऊपर के लेवल पे इस स्टॉक को बेच के निकल जाना चाहिए? सब कुछ डिस्कस करेंगे तो वीडियो को एंड तक देखना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। सबसे पहली बात दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि इस स्टॉक में बहुत ज़्यादा गिरावट आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, अगर हम लोग इसका मैक्स चार्ट देखें तो आप लोग देख सकते हैं बहुत ऊपर के लेवल से स्टॉक काफ़ी ज़्यादा करेक्ट हो चुका है, लंबा समय कंसोलिडेशन का भी बिता चुका है और यहाँ पे देख सकते हैं दोबारा से एक सेल ऑफ हो चुका है। तो इससे ज़्यादा यहाँ पे मार्केट इस स्टॉक में गिरावट होना ज़्यादा पॉसिबल नहीं है। जो इसका 52 वीक लो है 338 के आसपास का, ये बहुत ही क्रूशियल सपोर्ट लेवल है। यहाँ से ज़्यादा मुझको नहीं लगता कि ये स्टॉक यहाँ से करेक्ट होने वाला है। और जिन लोगों को यहाँ पे खरीदारी करनी है वो बेझिझक होकर इस स्टॉक में खरीदारी करके चल सकते हैं, क्योंकि इस कंपनी जो है वो फंडामेंटली बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। सबसे पहले अगर हम लोग आज के दिन की बात करें तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं मार्केट में एक पैनिक सेल ऑफ था। सारे ही IT stock, chemical stock, pharma stock और सारे स्टॉक आपको यहाँ पे आज के दिन गिरते हुए नजर आए। लेकिन इस स्टॉक में आज के दिन आप लोगों को काफ़ी अच्छी खासी बाइंग होती हुई नजर आई। तो ये एक पॉजिटिव इंडिकेशन है इस स्टॉक का कि यहाँ पे आप लोगों को बायर्स जो हैं वो एक्टिव होते हुए नजर आ रहा है। स्टॉक जो है वो नज़र में आ रहा है बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर साथ ही साथ रिटेल इन्वेस्टर की नज़र में। तो अगर ये स्टॉक यहाँ पे बा-, अच्छी खासी तेज़ी दिखाता है तो आप लोगों को बहुत अच्छी खासी रैली इस स्टॉक पे देखने को मिल सकती है। दूसरे बात आप लोग देख सकते हैं आज के दिन सारे स्टॉक में बहुत तेज़ी से गिरावट देखने को मिली, चाहे वो दीपक नाइट्राइट का स्टॉक हो, चाहे आप लोगों को बालाजी अमाइंस का स्टॉक देखने को मिलेगा लगभग 4-5% गिरावट, चाहे आप लोग आरती इंडस्ट्री ले सकते हैं 6% के आसपास की गिरावट। सारे ही CHEMICAL STOCK में आज गिरावट थी, लेकिन केमकॉन इंडस्ट्री जो थी आज के दिन काफ़ी अच्छी खासी तेजी के साथ आप लोगों को यहाँ पे ट्रेड करती हुई नजर आ रही है। हालाँकि अगर हम लोग स्टॉक की टेक्निकल एनालिसिस करें तो आप लोग देखेंगे कि सारे ही मूविंग एवरेजेस के नीचे ये स्टॉक ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है, तो काफ़ी ज़्यादा निगेटिव पॉइंट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। लेकिन दोस्तों हम लोगों को पता है कि स्टॉक को अगर नीचे के लेवल पर बाय नहीं करेंगे तो जब ये सारे मूविंग एवरेजेस के ऊपर आ जाएगा तो दोस्तों हम लोगों का रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो काफ़ी ज़्यादा लो हो जाता है। तो अगर हम लोगों ने स्टॉक को नीचे के लेवल पर बाय किया किसी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी के नीचे के लेवल पे बाय करते हैं तो उसमें आप लोगों को रिवॉर्ड के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। आरएसआई इंडिकेटर आप लोग देख सकते हैं ओवरसोल्ड जोन से निकल के यहाँ पे अच्छा खासा तेजी दिखाता हुआ नजर आ रहा है, तो डेफिनेटली यहाँ पे आप लोगों को अच्छी खासी बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिल सकती है। दूस-, दो बार यहाँ पे सपोर्ट ऑलरेडी स्टॉक ले चुका है, तो काफ़ी क्रूशियल सपोर्ट यहाँ पे बन चुका है, तो यहाँ पे ये स्टॉक जो है अच्छी खासी रैली जो है पकड़ता हुआ नजर आ सकता है। अगर आप लोग ने दोस्तों ऊपर के लेवल पे इस स्टॉक को ले लिया है, तो अगर हम लोग एक बार फंडामेंटली देखें इस कंपनी में, तो कंपनी में कोई बुराई नहीं है, कंपनी कंसिस्टेंट प्रॉफिट जनरेट कर रही है। देख सकते हैं 2015, 16, 17 में 3 करोड़ का प्रॉफिट जनरेट किया, उसके बाद मैसिव जंप कंपनी में देखने को मिली। 2018 में 26 करोड़ का प्रॉफिट, फिर 43 करोड़ का प्रॉफिट, 49 करोड़ का प्रॉफिट, 56 करोड़ का प्रॉफिट, ट्रेडिंग 12 मंथ में 60 करोड़ का प्रॉफिट। मतलब कि पिछले 4-5 सालों से कंटिन्यू बेसिस पे यहाँ पे कंपनी की जो प्रॉफिट है वो बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। इसीलिए धमाकेदार लिस्टिंग होती हुई नजर आई थी इस कंपनी की। लेकिन हम लोगों को तब से पैनिक सेल ऑफ देखने को मिला, बहुत तेजी से स्टॉक गिरता हुआ नजर आया। तो यहाँ पे आप लोगों को पैनिक करके इस स्टॉक को बेचने की गलती नहीं करनी है। ऑल्दो हम लोगों को पता है CHEMICAL STOCKS में जब रैली आना स्टार्ट होती है तो जितनी भी गिरावट होती है वो एक से डेढ़ हफ्ते में ही पूरी रिकवर हो सकती है। तो यहाँ पे अगर आप लोगों ने नीचे के लेवल पे सेल कर दिया स्टॉक, तो आने वाले 1-2 साल में आप लोग जरूर पछताने वाले हैं, क्योंकि ये स्टॉक भी आपको आने वाले टाइम में एक हज़ार, डेढ़ हज़ार के लेवल पे जाता हुआ नजर आ सकता है। RETURN ON EQUITY कंपनी की बहुत ही शानदार है। कंपनी का बिजनेस हम लोगों को पता है CHEMICAL इंडस्ट्री हॉट इंडस्ट्री है, बहुत तेज़ी से ग्रो होने वाली है। यहाँ पे देख सकते हैं अच्छी खासी जो डेप्थ फ्री कंपनी आपको देखने को मिलती थी, केवल 6 करोड़ का डेप्थ था जो कि रिसेंटली थोड़ा सा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। उसमें कोई ज़्यादा बड़ी या पैनिक क्रिएट करने वाली बात नहीं है। कंपनी के पास बहुत सारे रिजर्व हैं, वो कभी भी चाहे तो पूरी तरीके से डेप्थ फ्री होती हुई नजर आ सकती है। तो एक तरीके से डेप्थ फ्री कंपनी आपको देखने को मिलेगी। अगर एक बार हम लोग शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लें तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जो एफ आई आईज हैं और डी आई आईज हैं, उन्होंने यहाँ पे अच्छी तेज़ी से यहाँ पे माल बेचा है। देख सकते हैं जब स्टॉक लिस्ट हुआ था तो बहुत अच्छी खासी यहाँ पे बाइंग थी, लगभग 8% का स्टेक था यहाँ पे डी आई आईज के पास और 3% का स्टेक था यहाँ पे एफ आई आईज के पास। दोनों ने ही काफ़ी अच्छी खासी तेज़ी से बिकवाली करते हुए नजर आए, जिसके चलते स्टॉक में करेक्शन कंटिन्यू रहता हुआ नजर आया। और ये एक निगेटिव पॉइंट भी आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पे बड़े इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर एग्जिट करते हुए दिखाई दे रहे हैं इस स्टॉक से। लेकिन दोस्तों हम लोगों को पता है जब कंपनी जो वैल्यूएशन वाइज काफ़ी ज़्यादा महंगी हो जाती है तो यहाँ पे बड़े इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर प्रॉफिट बुकिंग करते हैं, जिनके चलते स्टॉक में करेक्शन आने स्टार्ट हो जाता है। लेकिन इन लोगों को पता होता है कि यहाँ पे जब करेक्शन आएगा स्टॉक में तो नीचे के लेवल पे आप लोगों को यही एफ आई आईज और डी आई आईज पब्लिक के हाथ से माल निकाल के खुद खरीदते हुए नजर आएंगे। देख सकते हैं यहाँ पे 14% का स्टेक था पब्लिक का, लेकिन अब 24% का हो चुका है। जब इसमें रैली आना स्टार्ट हुई तब दोस्तों आप लोग देखेंगे कि नेक्स्ट क्वार्टर में एफ आई आईज और डी आई आईज यहाँ पे स्टेक बढ़ाते हुए नजर आएंगे और पब्लिक जो है वो स्टेक घटाती हुई नजर आएगी। और ये सबसे बड़ी गलती होती है पब्लिक की कि यहाँ पे नीचे के लेवल पे स्टॉक को बेच देते हैं। ये गलती नहीं करनी है आप लोगों को, नीचे के लेवल पे स्टॉक को एक्युमुलेट करना है, बाइंग करनी है। अगर अच्छा स्टॉक है, ऑल्दो 40 से 50% गिर चुका है और आप लोगों को पता है उसका बिजनेस कंटिन्यू रन हो रहा है, प्रॉफिट कंपनी जनरेट कर रही है, तो आप लोगों को यहाँ पे बाइंग करते रहना चाहिए। और यही सबसे बढ़िया रीज़न है कि आप लोगों को अच्छे स्टॉक में पैनिक सिचुएशन में भी होल्ड करके रखना चाहिए ताकि लॉन्ग टर्म में आप लोग उन स्टॉक से अच्छा खासा पैसा बना सकें। इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये वीडियो जो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा, और वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर सकते हैं। चैनल पर फर्स्ट टाइम है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।